नमस्कार, आप देख रहे हैं The Followup, मैं हूं सूरज। आपने गौर किया होगा, इधर कुछ दिनों से मैं दिखा नहीं। दरअसल मैं मंगल ग्रह पर गया था, ऐसे ही टहलने। वहां चलते चलते अचानक मुझे jharkhand दिखा। थोड़ा आगे बढ़ा तो नामकुम नाम का प्रखंड और सिलवई पंचायत भी दिख गया। यहाँ गढ़ाटोली नाम का एक गांव भी था। मुझे लगा मैं कहीं सपना तो नहीं देख रहा हूं, मंगल ग्रह में jharkhand कहां से आ गया। तभी अचानक मुझे कुछ लोग गड्ढे से पानी भरते दिखे। गंदा सा गड्ढा था, झाड़ झंखाड़ उगा हुआ था और ये लोग कोई मिल गया का जादू जैसे नहीं लग रहे थे। वो क्या कहते हैं, हाँ एलियन। एलियन नहीं थे बल्कि हमारे जैसे ही लोग थे। पहले तो मुझे लगा कि कहीं ये मंगल ग्रह नहीं हो सकता, लेकिन जब मैंने वहाँ पानी की दिक्कत देखी तो कंफर्म हो गया कि ये मंगल ग्रह ही है, नहीं तो और कहाँ पानी की समस्या हो सकती है। धरती की बात छोड़िए, jharkhand में तो कतई नहीं हो सकती। अब देखिए, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि jharkhand के पेयजल मंत्री ने खुद कहा है कि jharkhand में कहीं कोई पानी की दिक्कत नहीं है, कोई गड्ढे का पानी नहीं पीता। नहीं यकीन तो खुद सुन लीजिए।
वहां लोग गड्ढे का पानी पी रहे हैं अब तक।
इसको पूरा कर आप बताइए, गड्ढे का पानी कोई नहीं पी रहा।
तो मंत्री जी मानते ही नहीं, बल्कि तपाक से दावा ही कर दिया कि कहीं कोई गड्ढे का पानी नहीं पी रहा। अब मंत्री बोल रहे हैं तो सही ही बोल रहे होंगे, पर हमारा भरोसा नहीं है। पत्रकार बिरादरी से जो ठहरे, हमें सूंघने की आदत है, बिना पड़ताल किए तो आजकल नींबू भी नहीं खरीद रहे, महंगा है ना भाई, इसीलिए तो हमने पड़ताल की। ranchi के नामकुम प्रखंड अंतर्गत सिलवाई पंचायत के गढ़ाटोली गांव पहुंच गए। और हाँ, ये मंगल नहीं है, इसी jharkhand में है। गढ़ाटोली के लोग दशकों से गड्ढे का पानी ही पीते आ रहे हैं और गढ़ाटोली ही नहीं बल्कि इस जैसे तकरीबन आधा दर्जन और बस्तियों के लोग गड्ढे का पानी ही पीते हैं। दो दिन पहले प्रभात खबर में एक रिपोर्ट छपी। खबर चतरा जिले की थी। चतरा जिले के कुंदा प्रखंड में करीब आधा दर्जन लोग चुआ खोदकर पानी पीते हैं। प्रखंड के छह स्कूलों में चुआ के पानी से ही मिड डे मील बनता है। एक तो गर्मी, ऊपर से लू और चूहे का पानी, बच्चों की तबीयत खराब होने की पूरी संभावना है। यहाँ गांव की सैकड़ों महिलाएं सुबह ही पानी की तलाश में निकलती हैं, नदी जाकर चुआ खोदती हैं, तब कहीं जाकर पानी मिल पाता है। अनुसूचित बहुल सिंदरी, बाचकुम, खुटबलिया, चितवातरी, उल्लुवार और हारुल सहित कई गांवों में गंभीर पेयजल संकट है। यहाँ 200 से 300 फीट नीचे तक पानी का स्रोत नहीं है। इन सभी गांवों की पहचान ड्राई जोन के रूप में है। चतरा दूर हो गया, चलिए राजधानी ranchi की बात कर लेते हैं। ranchi की कई बस्तियां पेयजल संकट से जूझ रही हैं। लाखों की आबादी निगम के टैंकर से मिलने वाले पानी पर निर्भर है। पेयजल संकट कितना गंभीर है, इसकी बानगी वार्ड संख्या उनतालीस के सखुआ बागान बस्ती में दिख जाएगी।
मोटर महीनों से खराब हैं, इसीलिए नल में पानी नहीं आ रहा। वैसे कागजों में हर नल से जल योजना सौ फीसदी सफलता हासिल कर चुकी है। कई बार इस बस्ती के लोग डेढ़ किलोमीटर दूर जाकर धुरवा बस स्टैंड से पानी लाते हैं। 18 मार्च 2022 को पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की समीक्षा बैठक की गई थी, जिसमें मिशन मोड में चापाकलों के मरम्मत की बात कही गई थी। पेयजल मंत्री ने कहा था कि अधूरी पड़ी जलापूर्ति परियोजनाओं को समय से पूरा करवाया जाए। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा था कि पूरे राज्य में कहीं भी पेयजल की कमी नहीं होनी चाहिए। ओरमांझी प्रखंड में गेतलसूद पंचायत है। पंचायत में गेतलसूद डैम है। यहां से रोजाना ranchi को 33 करोड़ लीटर पानी की आपूर्ति होती है, लेकिन पीछे कई गांव प्यासे रह जाते हैं। गेतलसूद पंचायत के गेतलसूद, बुकी, रेशम और बनादा गांव गंभीर पेयजल संकट से जूझ रहे हैं। चापाकल महीनों से खराब पड़े हैं। जलमीनार लगा है, लेकिन उसके लिए बिजली चाहिए होती है, जो कि नहीं है। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट बताती है कि राज्य में स्वास्थ्य संबंधी 80 फीसदी बीमारियां दूषित पेयजल की वजह से हो रही हैं। राज्य के कई जिलों के लोग आर्सेनिक और फ्लोराइड युक्त पानी पीते हैं। घेंघा, डायरिया, त्वचा रोग सहित टाइफाइड की शिकायत बहुत आम बात है। हाल ही में jharkhand सरकार में शामिल कांग्रेस पार्टी के विधायक प्रदीप यादव ने कहा कि राज्य की अधिकांश आबादी नलकूप पर निर्भर है। अधिकांश जिलों में सैकड़ों चापाकल खराब पड़े हैं, समय रहते इसकी मरम्मत नहीं हो पा रही। अधिकांश जिलों में सैकड़ों की संख्या में चापाकल खराब पड़े हैं, उनकी मरम्मत नहीं हो रही। गर्मी आती है तब कहीं जाकर विभाग जागता है। ठीक ही तो कहा, सिस्टम को हमेशा से बारात पहुंचने पर कोहड़ा रोपने की आदत रही है, इतनी जल्दी छूट कैसे जाएगी। एक अनुमान के मुताबिक 2050 तक दुनिया की एक चौथाई आबादी उन देशों में रहेगी जहां गंभीर पेयजल संकट होगा। गौरतलब है कि 1990 तक ढाई अरब लोगों को पेयजल की सुविधा उपलब्ध थी, लेकिन अब भी छियासठ दशमलव तीन करोड़ लोग इससे वंचित हैं। विश्व बैंक ने दुनिया के तमाम देशों को निर्देश दिया था कि साल 2030 तक नागरिकों को सुरक्षित और पर्याप्त पेयजल सुविधा उपलब्ध करवाई जाए। सरयू राय ने इसी का हवाला देते हुए सरकार से नदी संरक्षण अधिनियम बनाने की मांग की थी। 9 मार्च 2022 को jharkhand vidhansabha बजट सत्र में पेयजल और स्वच्छता विभाग के लिए चार हजार चौवन करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। क्या लगता है इस राशि से प्यास बुझ जाएगी?
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.